भाजपा का एजेंडा रहता है कि वोट के लिए क्या क्या इवेंट करना है, वो इवेंट करते हैं, इवेंट की पार्टी है, एक नई चीज़ क्रिएट करते हैं, छोटी सी बात को बड़ा बना के पब्लिक के बीच में दिखाते हैं, लोगों को दिग्भ्रमित करते हैं।
इधर कुशवाहा भी एक ट्वीट करते हैं कि भाई ये आ, सही बात है, अच्छी आ, पहल है, अच्छा हुआ है। आ, विजय सिन्हा की अगर बात करें जो कि नेता प्रतिपक्ष है, वो भी कह रहे हैं कि हम लोग तो पहले से ही शुरू से ही ये चाहते थे कि ये ज़रूरी है, सही है।
ये लोगों की मजबूरी है। तो मजबूरी इसलिए है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने वंचित शोषित लोगों के लिए जो एक कदम उठाया है जातिगत जनगणना के लिए, अगर इसके समर्थन में जो लोग नहीं आएंगे तो जनता फिर उनको बता भी देगी ना।
अच्छा, मजबूरी है।
जब भाजपा के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी रहते हैं तो भाजपा के लोगों को लगता है कि मंगल राज है, और जब वही दूसरे के साथ गठबंधन हो जाए तो कहते हैं जंगल राज है। माननीय मुख्यमंत्री जी का काम करने का अपना तरीका है। जैसे सात निश्चय योजना था, सात निश्चय योजना का जो बना प्रक्रिया वो बना विधानसभा चुनाव के दरमियान 2020 में, लेकिन आज अगर महागठबंधन की सरकार में भी आए हैं हम लोग तो हमारा एजेंडा विकास का वही है। बच्चों को सरकार ने स्कूल तक पहुंचाया, आज बच्चों को पोशाक, साइकिल सारी योजनाएं से लैस की। अब बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन तो चाहिए ना। क्वालिटी एजुकेशन कब मिलेगा? जब शिक्षक टाइम पे पहुंचेंगे, बच्चों को क्लास देंगे। अब शिक्षक नेतागिरी करेंगे, खाली हाजिरी बनाने जाएंगे, वो तो बच्चों के शिक्षा के साथ खिलवाड़ होगा।
इतना लेट हुआ है तो शिक्षा मंत्री भी तो आप ही के थे पहले भी, तो ये पहले क्यों नहीं ये कदम उठाया गया?
मैंने कहा कि ये पहले होना चाहिए था, शिक्षा मंत्री हमारे थे तो भी पहले होना चाहिए था। और आज K.K. Pathak जी ने जो सिस्टम को लागू किया है बहुत ही बढ़िया काम है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। देखिए, आज की सबसे बड़ी खबर है जातीय जनगणना। जातीय जनगणना जो कि राज्य सरकार के फेवर में यह बात सामने आई है कि भाई अब फिर से अब जातीय जनगणना होगी। चलिए, इसी बनिस्बत बात करने के लिए हम mlc rameshwar mahto जी के साथ हम जुड़े हुए हैं जो कि जदयू से हैं। सर, अब तो विपक्ष वाले भी यानी कि BJP से भी कई लोग अब कह रहे हैं कि भाई हम तो पहले से ही कह रहे थे कि ये सही है।
देखिए, BJP वालों का कोई अपना स्टैंड तो है नहीं।
हाँ।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने जातिगत जनगणना के लिए केंद्र सरकार के पास पूरे बिहार के सभी पार्टियों को एकजुट करके ले गए थे और केंद्र के सरकार ने उस बात पे माना नहीं। फिर माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपने स्तर पे राज्य के खर्चे पे ही जातिगत जनगणना के लिए फैसला किया और सभी पार्टी को एकजुट करके उन्होंने इस कार्यक्रम को चालू करवाया कार्यक्रम। और बीच में फिर षड्यंत्र ही कहेंगे, भाजपा वालों का हो या आरएसएस वालों का हो या जिसका भी हो, षड्यंत्र के तहत ही इसके ऊपर फिर याचिका हुआ और उसके बाद जो है इस पर रोक लगी। लेकिन सबसे खुशी की बात यह है कि माननीय न्यायालय ने इस बड़ा उचित आदेश दिया है और जनहित में बिहार के दबे कुचले वंचित पिछड़ा अति पिछड़ा समाज के जो लोग हैं, जो चाहते हैं कि हमारी जनसंख्या सरकार को पता चले, उनके लिए आज खुशी का दिन है, उनके हित में आदेश दिया है माननीय न्यायालय ने। और यह मुख्यमंत्री जी के सोच का एक जीत है, जिनका ये सोच है कि वंचित लोगों तक सरकार का योजना पहुंचे, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से क्या उनकी स्थितियां हैं वो सरकार को पता चले।
सर, आ, क्या लग रहा है अगर हम चुनाव की दृष्टि से अगर इसे देखें तो नुकसान किसे होगा?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी कभी भी वोट की राजनीति नहीं करते। वोट की राजनीति करते हैं भाजपा वाले, अलग अलग एजेंडा क्रिएट करते हैं वोट लेने के लिए। मुख्यमंत्री जी हमेशा अपने वोटर की चिंता करते हैं, वोट की चिंता नहीं करते। और उन्होंने हमेशा सभी वर्गों के लिए बिहार में काम किया है और सभी लोगों के उन्नति के लिए, खुशहाली के लिए बिहार में काम किया है। भाजपा का एजेंडा रहता है कि वोट के लिए क्या-क्या इवेंट करना है, वो इवेंट करते हैं, इवेंट की पार्टी है, एक नई चीज़ क्रिएट करते हैं, छोटी सी बात को बड़ा बना के पब्लिक के बीच में दिखाते हैं, लोगों को दिग्भ्रमित करते हैं।
जैसे ही रिजल्ट आता है कि जातीय जनगणना पे राज्य सरकार की जीत हुई है तो उपेंद्र कुशवाहा भी एक ट्वीट करते हैं कि भाई ये आ, सही बात है, अच्छी आ, पहल है, अच्छा हुआ है। आ, विजय सिन्हा की अगर बात करें जो कि नेता प्रतिपक्ष है, वो भी कह रहे हैं कि हम लोग तो पहले से ही, शुरू से ही ये चाहते थे कि ये ज़रूरी है, सही है।
ये लोगों की मजबूरी है। तो मजबूरी इसलिए है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने वंचित शोषित लोगों के लिए जो एक कदम उठाया है जातिगत जनगणना के लिए, अगर इसके समर्थन में जो लोग नहीं आएंगे तो जनता फिर उनको बता भी देगी ना कि जब हमारी बारी आती है तब तो आप विपक्ष में हो जाते हो और वोट लेने की बारी आती है तो घरे घरे आते हो।
अच्छा, मजबूरी है।
तो ये उनकी मजबूरी है, उनको वोट चाहिए तो सब चीज़ का समर्थन करेंगे।
एक बात और आ रही है कि भाई जब से आप लोग आरजेडी के साथ में गए हैं तब से लूट ज़्यादा हो रहा है, मारपीट ज़्यादा हो रहा है, बलात्कार ज़्यादा हो रहा है। इस पे आपकी क्या विचार है कि भाई जंगल राज में पहुंचा चुके हैं आप, जनता के साथ जो हो रहा है?
देखिए, अभी भाजपा का एक एजेंडा है। जब भाजपा के साथ माननीय मुख्यमंत्री जी रहते हैं तो भाजपा के लोगों को लगता है कि मंगल राज है, और जब वही दूसरे के साथ गठबंधन हो जाए तो कहते हैं जंगल राज है। माननीय मुख्यमंत्री जी का काम करने का अपना तरीका है, उनका एजेंडा बिहार का विकास है। और जैसे सात निश्चय योजना था, सात निश्चय योजना का जो बना प्रक्रिया वो बना विधानसभा चुनाव के दरमियान 2020 में, लेकिन आज अगर महागठबंधन की सरकार में भी आए हैं हम लोग तो हमारा एजेंडा विकास का वही है। तो माननीय मुख्यमंत्री अपने आइडियोलॉजी के हिसाब से, अपने सूझबूझ से काम करते हैं बिहार के जनता के लिए। लोगों के बातों से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिसको जो बोलना है बोले।
सर, एक सवाल है कि जहां पर शिक्षा के लिए सराहा जा रहा है K.K. Pathak को, वहीं दूसरी तरफ शिक्षा मंत्री को उनका काम पसंद नहीं पड़ रहा है, वो कार्यालय भी नहीं पहुंच रहे हैं।
अब शिक्षा मंत्री का क्या समस्या है तो उनको पता होगा, लेकिन मैं व्यक्तिगत मेरा ऐसा मानना है कि K.K. Pathak जी के द्वारा जो रूल और रेगुलेशन स्कूलों में आई हैं ये पहले ही आना चाहिए था। ये अच्छा है, स्वागत योग्य है।
अच्छा।
आप अगर वेतन दे रहे हो शिक्षक को और शिक्षक अपना वेतन के लिए धरना प्रदर्शन भी कर रहे हैं तो उस वेतन जितना लेते हैं कम से कम उतना बच्चों को पढ़ाएं। तो बच्चे आज स्कूल पहुंच गए, बच्चों को सरकार ने स्कूल तक पहुंचाया, आज बच्चों को पोशाक, साइकिल सारी योजनाएं से लैस की। अब बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन तो चाहिए ना। क्वालिटी एजुकेशन कब मिलेगा? जब शिक्षक टाइम पे पहुंचेंगे, बच्चों को क्लास देंगे। अब शिक्षक नेतागिरी करेंगे, खाली हाजिरी बनाने जाएंगे, वो तो बच्चों के शिक्षा के साथ खिलवाड़ होगा।
कह रहे हैं कि आप इतना लेट हुआ है तो शिक्षा मंत्री भी तो आप ही के थे पहले भी, तो ये पहले क्यों नहीं ये कदम उठाया गया?
मैंने कहा कि ये पहले होना चाहिए था, शिक्षा मंत्री हमारे थे तो भी पहले होना चाहिए था। राज K.K. Pathak जी ने जो सिस्टम को लागू किया है, बहुत ही बढ़िया काम है।
अच्छा, आलोक मेहता जी वो भी सुन रहे हैं कार्यालय नहीं पहुंच रहे हैं। nitishkumar जी उनको जो ट्रांसफर पोस्टिंग जो कई जो पद थे उसे रोक दिए थे, शायद इसकी वजह से काफ़ी ये गुस्से में है।
देखिए, ये तो माननीय मुख्यमंत्री जी के पास जाके अपनी बात लोगों को रखनी चाहिए।
हम्म,
माननीय मुख्यमंत्री सभी के बात को सुनते हैं, समाधान भी करते हैं।
हम्म,
अब कोई जा रहा है नहीं जा रहा है, उनका व्यक्तिगत कुछ मामला होगा, उसमें मैं कुछ नहीं कह सकता।
आप कुछ नहीं कर सकते हैं। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, आपने सुना किस तरह से BJP का लगातार वार होता है महागठबंधन पे कि जब से इन लोगों का सरकार जदयू वाले जब तक जब से आरजेडी में गए हैं तब से जंगल राज हो गया है। उस पर क्या कुछ एमएलसी जी बोल रहे हैं आपने सुना ही। चलिए, अभी के लिए इतना ही, बने रहे आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।